की सरोज स्मृति इस भाग में निराला अपनी पुत्री सरोज के सौंदर्य और युवावस्था के बारे में चित्रण कर रहे हैं। आपको केवल थोड़ा पंक्तियों पे ध्यान देना है क्योंकि इसका व्याख्या नहीं आनी है। व्याख्या क्यों नहीं आनी? क्योंकि 2020 में इसका पेपर ऑब्जेक्टिव होना है। फिलहाल ऑब्जेक्टिव प्रस्तावित है, ऑब्जेक्टिव ही होगा 2020 के एग्जाम में। आगे भले आ सकता है, लेकिन फिलहाल अभी व्याख्या नहीं आनी, तो आपको अभी पंक्तियों पे ध्यान देना। पंक्तियां पूछी जाएंगी, कौन कह रहा है, किससे कह रहा है और ये कहाँ की पंक्तियां हैं, किससे ली गई हैं। ठीक है। तो परिचय परिचय पर खिला सकल नभ पृथ्वी द्रुम कल किसलय दल, क्या दृष्टि अतल की सिक्त धार ज्यों भोगावती उठी अपार, उमड़ता ऊर्ध्व को कल सलील जल टल मर करता नील नील पर बंधा देह के दिव्य बांध, छलकता द्रगों से साध साध फूटा कैसा प्रिय कंठ स्वर, माँ की मधुरिमा व्यंजना भर हर पिता कंठ की दृप्त धार उत्कलित रागिनी की बार, बन जन्म सिद्ध गायिका तन्वी मेरे स्वर की रागिनी वन्य साकार हुई दृष्टि में सुघर, समझा मैं क्या संस्कार प्रखर शिक्षा के बिना बना वह स्वर है सुनाना अब तक पृथ्वी पर। चलिए व्याख्या इसकी देखिए कि प्रारंभ है परिचय परिचय पर खिला सकल। निराला कहते हैं कि हे पुत्री सरोज, तेरा सौंदर्य प्रत्येक के पास परिचय स्वरूप में था। प्रत्येक नभ पृथ्वी वृक्षों पर, कलियों पर, किसले दल किसले पुंजों पर, सब पर तेरा परिचय खिला हुआ था। क्या दृष्टि तेरी, क्या दृष्टि थी, वाह कैसी दृष्टि थी। अतल की सिक्त धार, अतल का अर्थ है आकाश मंडल, आकाश मंडल की सिक्त धार के समान। आकाश मंडल की सिक्त धार का अर्थ है आकाश मंडल की सिंचित धार, यानी जल की धार के समान। ज्यों भोगावती उठी अपार, तो ऐसा लग रहा था जैसे भोगावती गंगा अपार स्वरूप लेकर के उमड़ती हुई, ऊर्ध्व माने ऊपर को, कल माने सुंदर, सलील माने जल के साथ, और वो जल जो नीला था, नील नील कल टलमर करता हुआ ऊपर को बढ़ रहा, अर्थात तू युवावस्था को प्राप्त हो रही है। लेकिन पर बंधा देह के दिव्य बांध, लेकिन देह का दिव्य बांध बंधा होने के कारण वो जल बाहर नहीं जा पा रहा है। लेकिन छलकता द्रगों से साध साध, लेकिन वो साध साध करके एक साध के साथ वो द्रगों तेरे नेत्रों से छलक रहा है। फिर निराला उसके कंठ के बारे में बता रहे हैं कि पूठा पूछा फूटा कैसा प्रिय कंठस्वर, तेरा कंठ का स्वर था बड़ा ही मीठा फूटा था।
ऐसा लग रहा था माँ की मधुरिमा व्यंजना भर तेरे कंठ में माँ की मिठास, माँ के माँ के कंठ की मिठास भर गई है। हर पिता कंठ की दृप्त धार और पिता के कंठ की दृप्त माने चमत्कृत धार तेरे हृदय में भर गई है, तेरे कंठ में भर गई है। उत्कलित रागिनी की बहार, उत्कलित माने उन्मुक्त, उत्कलित का अर्थ है उन्मुक्त रागिनी की बहार तेरे कंठ में है। बन जन्म सिद्ध गायिका तन्वी, और हे पुत्री तू जन्म सिद्ध गायिका थी। तन्वी का अर्थ है पुत्री, तू जन्म सिद्ध गायिका प्रतीत होती थी और मुझे लग रहा था कि मेरे स्वर की तू रागिनी वाली वन्य का अर्थ है, वन्य का अर्थ है आग, तू मेरे स्वर की रागिनी वन्य, आग, राग की ज्वाला है, रागिनी की ज्वाला है। साकार हुई दृष्टि में सुघर समझा मैं क्या संस्कार कर। जब तुझे मैंने देखा कि तू साकार रूप में प्रकट हो गई है, यानी तू पूरे सुंदर शरीर को प्राप्त कर गई है, तो मैंने यही सोचा, सोच समझा, मैं समझ गया कि ये तेरे प्रखर संस्कारों का ही प्रतिफल है। फिर कहते हैं शिक्षा के बन, बिना बना वह स्वर। शिक्षा, उन्होंने कहा कोई सिखाया नहीं तुझको, किसी ने गाना नहीं सिखाया, फिर भी इतना मीठा स्वर तेरा बन गया था। है सुना ना अब तक पृथ्वी पर, और ऐसा स्वर मैंने कभी भी पृथ्वी पर किसी के मुख से नहीं सुना था। जाना बस पिक बालिका प्रथम, तो मैं यही समझ गया जो पिक माने कोयल, कोयल की जो पहली बालिका होती है, कोयल की पुत्री कोयल, पल अन्न नीड़ में जब सक्षम, वो अन्न के नीड़ का अर्थ है घोंसले में पलती है। कोयल हमेशा दूसरों के घोंसले में अंडे देती है। होती उड़ने को अपना स्वर, लेकिन जब वो उड़ने को होती है तो अपना स्वर भरकर करती ध्वनित मौन प्रांतर। जब उड़ने को होती है तो पलती तो दूसरे के घोंसले में है, लेकिन जब वो उड़ने को होती है तो जब ध्वनित मौन प्रांतर को ध्वनित करने लगती, प्रांतर का अर्थ होता है प्रांत प्रदेश, यानी एकांत प्रदेश जो मौन रहा होता है, लेकिन जब वो उड़ती है तो अपनी मीठी मीठी कुहू की बोली से पूरे प्रांतर को ध्वनित करती है। तो मैंने तुझे बस यही समझा। यहाँ पर निराला का प्रतीकात्मक ढंग से आ, यही प्रतीक है कि जो बालिकाएं होती हैं वो सदैव अपने घर में नहीं रहती, यानी वो दूसरे घर में पलती हैं, लेकिन उनका घर दूसरा होता है। बिल्कुल कोयल की बच्ची की तरह वो उड़ जाती हैं अपनी मीठी मीठी वाणी सुना करके। तो प्रतीकात्मक रूप में बेटियां पराई होती हैं, ऐसा उन्होंने कहा है। तू खिंची दृष्टि में मेरी छवि, तू खिंची दृष्टि में मेरी छवि, जागा उर में तेरा प्रिय कवि, उन मनन गुंज सज हिला कुंज, तरु पल्लव कलिदल पुंज पुंज, बह चली एक अज्ञात बात, चूमती केश मृदु नवल गात, देखती सकल निष्पलक नयन, तू समझा मैं तेरा जीवन, तू समझा मैं तेरा जीवन। चलिए ये वाला अर्थ मैं अगले पार्ट में बताता हूँ। तब तक के लिए नमस्कार।